पुलवामा हमले को लेकर satyapal malik अपनी चुप्पी तोड़ते हैं। satyapal malik का विरोध करते हुए अमित शाह अपनी चुप्पी तोड़ते हैं, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी और राजनाथ सिंह अपनी चुप्पी कब तोड़ेंगे, जिन पर सवाल दागे जा रहे हैं, जिनको सवालों के घेरों में खड़ा किया जा रहा है। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। satyapal malik एकाएक करके कई खुलासे करते हैं। पहले भ्रष्टाचार को लेकर फाइलें बंद करने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी तीन सौ हजार करोड़ रुपए की रिश्वत देते हुए नजर आते हैं, उसका खुलासा करते हुए नजर आते हैं कि पीएम नरेंद्र मोदी को भ्रष्टाचार से बेहद प्यार है, इसलिए वो यहाँ पर ये देखे जा रहे हैं कि फाइलें बंद करने के लिए यहाँ पर पूर्व राज्यपाल, जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल को रिश्वत दी जाती है, ऐसा satyapal malik खुद बोलते हैं। इसके बाद पुलवामा हमले में जो 40 जवान शहीद हो जाते हैं, उन तमाम मुद्दों पर खुलासा करते हुए satyapal malik ये कहते हुए नजर आते हैं कि उस वक्त जब गृह मंत्री थे राजनाथ सिंह और पीएम नरेंद्र मोदी की मिलीभगत से यहाँ पर हमारे 40 जवान शहीद हो जाते हैं। यहाँ पर 40 जवानों की शहादत पर राजनीति करते हुए पीएम नरेंद्र मोदी दिखाई देते हैं और जब इस मामले पर बातचीत की जाती है तो उनसे चुप रहने के लिए कहा जाता है। अमित शाह कहते हैं कि उस वक्त क्यों नहीं यहाँ पर अ, satyapal malik ने खुलासा किया, इस वक्त क्यों करते हुए नजर आ रहे हैं। तो उस वक्त पे भी satyapal malik ने खुलासा किया कि मुझे बहुत ज़रूरी हो जाता था कि इस वक्त में मैं बोलूं, उस वक्त तो मैं बंधा हुआ था, भारतीय जनता पार्टी से था, अगर उनके खिलाफ बोलता तो काफ़ी कुछ होता हुआ नजर आता। लेकिन अब यहाँ पर साफ तौर पर जाहिर हो गया है कि satyapal malik ने सबकी चुप्पी को तोड़ दिया है। अमित शाह बोल रहे हैं, satyapal malik का विरोध कर रहे हैं, राजनाथ सिंह ने चुप्पी साधी हुई है, आखिरकार वो अपनी चुप्पी कब तोड़ेंगे? राजनाथ सिंह क्या अपने पद से इस्तीफा देंगे, क्योंकि सवालों के घेरे में है। सबसे संगीन मामला बन जाता है और इसमें राजनाथ सिंह का बयान न आना ये साबित करता है कि वो कहीं ना कहीं इसमें भागीदारी साबित करते हैं। पुलवामा हमले में राजनाथ सिंह का भी सबसे बड़ा हाथ है। यहाँ पर विमानों का ना भेजना, हेलीकॉप्टर की सुविधा ना देना, बारूद का अपनी सीमा में घुसना और घुसपैठियों का घुसना और तमाम तरीके से आतंकवादी हमला होना, इसमें नाकामी साबित दिखाई देती है सरकार की। यहाँ पर लापरवाही दिखाई देती है राजनाथ सिंह की, पीएम नरेंद्र मोदी की, अजीत डोभाल की। अब ऐसे में क्या राजनाथ सिंह अपनी चुप्पी तोड़ेंगे, क्या अपने पद से इस्तीफा देंगे या फिर भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ेंगे? क्या कुछ देखा जाएगा आपको क्या लगता है कि यहाँ पर राजनाथ सिंह का अगला कदम क्या होना चाहिए? क्या राजनाथ सिंह को अपनी चुप्पी तोड़ते हुए सबूतों को रखना चाहिए? अगर पीएम नरेंद्र मोदी की गलती है तो अपने ही प्रधानमंत्री के खिलाफ क्या राजनाथ सिंह बोलते हुए नजर आएंगे? क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।